अस्सलाम वालेकुम my dear student आज हम पोएम कैटल caterpillar की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। उसमें हम कर रहे हैं write essay on saving earth. आपको पता है कि अर्थ हमारा प्लेनेट है जिसके ऊपर हम रहते हैं। What is pollution? हम अर्थ को कैसे नुकसान पहुंचा रहे हैं? नुकसान पहुंचाने को पोल्यूशन कहते हैं, आलूदगी। When harmful substances contaminate the environment, it is called pollution. जब जो है नुकसानदेह चीज़ें जो हैं वो फ़ज़ा को, हमारे इन्वायरमेंट को, इर्द गिर्द के माहौल को ख़राब करती हैं तो उसको पोल्यूशन कहते हैं। तो अब हम देखते हैं कि पोल्यूशन में कौन सी चीज़ें आती हैं। जैसे फैक्ट्रियों से निकलता हुआ धुआं जो है हमारी इन्वायरमेंट को ख़राब करता है, फिर गाड़ियों से निकलता हुआ धुआं, इसके अलावा जो है जो हम समुंदर में गार्बेज फेंकते हैं वो हमारे पानी को ख़राब करता है, और फिर जो हम जगह जगह कूड़े के ढेर लगाते हैं ये भी हमारे इन्वायरमेंट को ख़राब करता है। इससे होता क्या है कि सूरज जो है वो उससे हमें ज़मीन पे तवानाई हासिल होती है, तो सूरज में से रेडिएशन निकलती हैं जो कि ज़्यादातर रेडिएशन जो होती हैं वो वापस स्पेस में चली जाती हैं, क्योंकि हमारी जो प्लेनेट अर्थ है इसके गिर्द एटमॉस्फेयर या फ़ज़ा होती है जो हमें इन सोलर रेडिएशन से बचाती है। लेकिन जब हम जो एक ओजोन लेयर होती है एटमॉस्फेयर के ऊपर जो कि ज़्यादा हीट को बाहर भेज देती है और जो ज़मीन के ऊपर हीट है वो कम एब्जॉर्ब होती है। लेकिन जब ह्यूमन एक्टिविटी से, इंसानी एक्टिविटी से ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट बढ़ जाता है, आपने देखा कि लेफ़्ट साइड पे जो पिक्चर है उसमें रेड जोन बहुत थोड़ा सा है ग्रीन हाउस गैसेस जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड हैं। लेकिन जब इंसानी एक्टिविटीज से ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ जाती हैं तो ज़्यादा जो हीट है वो ज़मीन के ऊपर आती है और कम हीट जो है वो फ़ज़ा में जाती है। तो इस तरह से हम ग्रीन हाउस गैसेस को प्रोड्यूस करके अपनी ज़मीन को ख़राब करते हैं। तो अब इससे क्या होता है, इससे जो ज़मीन का दर्जा हरारत है वो बढ़ जाता है। इसको ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। अब ग्लोबल वार्मिंग के इफ़ेक्ट्स क्या हैं? जब ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ जाएगा तो फिर क्या नुकसान होंगे? फिर जो आइस मेल्टिंग होगी, जो हमारे नॉर्थ पोल के ऊपर कैप्स हैं, साउथ पोल के ऊपर आइस के, वो मेल्ट होना शुरू हो जाएंगे। अलावा क्या होगा, बहुत ज़्यादा बारिशें होंगी जिससे फ्लड्स वगैरह आ सकते हैं। और क्या होगा, दरख्तों में, जंगलात में आग भड़क उठती है और दरख्त जो हैं वो हमारे ज़मीन के फेफड़े हैं, ये ऑक्सीजन पैदा करते हैं। तो आपको पता है कि जब ऑक्सीजन ज़मीन पे कम हो जाएगी तो हम सब की ज़िंदगियाँ मुश्किल में पड़ जाएंगी। फिर जब जंगल ही नहीं रहेंगे तो जो जंगली हयात है वो भी कम हो जाएगी। तो ये चंद एक नुकसानात हैं। आप चाहते हैं कि इसी तरह बारिशें होती रहें और बच्चे उसमें खेलते रहें और शाम को बड़े जो हैं वो बैठकर हॉट कप ऑफ टी पिएं और सैंड इन माई फीट, और हमारे समुंदर जो बीच हैं उनके हम चहलकदमी करें और हमारे पाँव जो हैं वो गीली रेत को छुएं। तो अगर ये सब हम चाहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए? हमें अपने ब्यूटीफुल प्लेनेट को सेव करना चाहिए। To celebrate life as we know it, I need a planet to live on. अगर हम ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, खुश रहना चाहते हैं, तो हमें अपनी जो प्लेनेट है, अर्थ है, उसको सेव करना होगा। मैं और आप कैसे सेव कर सकते हैं, आए देखते हैं। Save water, the world is in your hand. Water जो है वो ज़िंदगी है, उसे ज़ाया मत करें, खुला नलका ना छोड़ें, पानी ज़ाया ना करें, जितना इस्तेमाल चाहिए हो उतना ही करें। आपको पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, do not waste water even if you are at a running stream. अगर आप दरिया के किनारे भी खड़े हों तो पानी को ज़ाया ना करें। फिर है यूज़ फ्लोरोसेंट बल्ब, आम बल्ब की बजाय आप फ्लोरोसेंट बल्ब यूज़ करें। फिर है save energy by shutting computer. जब आप कंप्यूटर यूज़ ना कर रहे हो तो उसको बंद करते हैं, ये भी एनर्जी सेव करता है। उसके अलावा by adjusting my AC thermostat by two degrees up in the summer and two degrees down in winter. जब आप एयर कंडीशन इस्तेमाल करें तो बहुत ज़्यादा जो है उसका टेम्परेचर डाउन ना करें और इसी तरह सर्दियों में उसको बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, इससे भी आप ग्रीन हाउस गैसेस को कम कर सकते हैं।
By running my dish washer and washing machine on full load only. आप पानी और एनर्जी कैसे सेव कर सकते हैं? तभी डिश वॉशर को रन करें जब वो पूरा भर चुका हो, और इसी तरह वॉशिंग मशीन भी तब ऑन करें जब फुल लोड में हो। इससे आप ग्रीन हाउस गैसेस और एनर्जी को सेव कर सकते हैं। फिर by line drying my clothes instead of using the dryer, dryer use करने की बजाय कपड़े खुली हवा में सुखाएं, तो इससे भी आप एनर्जी सेव कर सकते हैं और ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन को रोक सकते हैं। By wearing warm clothes in winter instead of using a heater, heater के इस्तेमाल की बजाय गर्म कपड़ों का इस्तेमाल करें ताकि ग्रीन हाउस गैसेस कम निकलें। By choosing to buy locally grown fresh fruit, जब भी आप फूड ख़रीदने जाएं, खुराक ख़रीदने जाएं, तो जो लोकल ग्रोन फ्रेश फूड हैं वो ख़रीदें, क्योंकि आपको पता है कि फ्रीजिंग में और जो चीज़ें बाहर से एक्सपोर्ट की जाती हैं उन पे ज़्यादा एनर्जी जो है वो इस्तेमाल होती है। By avoiding heavily packaged products and reducing my garbage by just ten percent. आप ज़मीन की पोल्यूशन को कम करने का एक तरीका ये है कि आप पैकेज फूड कम, प्रोडक्ट्स कम ख़रीदें, ताकि इससे आप जो है गार्बेज कम पैदा करेंगे, तो ये भी एक आप काम है जो कर सकते हैं। फिर है recycle glass, plastic and paper. आपके घर में जितना भी कचरा है उसको चार चीज़ों में तकसीम करें और अलहदा अलहदा उनको डिब्बों में डालें। पेपर, प्लास्टिक, ग्लास और मेटल आराम से रिसाइकल हो सकता है, और जो बायोडिग्रेडेबल हैं, छिलके वगैरह, उनको ज़मीन में दफन करते हैं। तो इस तरह आप अपना हिस्सा डाल सकते हैं कि आप जो है कूड़ा क्रिकेट या गार्बेज जो है वो कम प्रोड्यूस करेंगे। Walk by foot और यूज साइकिल, जहां आप पैदल चल के जा सकते हैं या साइकिल, तो साइकिल का इस्तेमाल ज़्यादा करें बजाय गाड़ी पे जाने के, क्योंकि गाड़ियों से ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होता है। फिर यूज़ क्लीन एनर्जी, जैसे सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी है, अपनी गवर्नमेंट को लेटर्स लिखें, अवेयरनेस कैंपेन्स चलाएं कि लोग जो हैं वो कोयला और पेट्रोल इस्तेमाल करने की बजाय क्लीन एनर्जी इस्तेमाल करें। उसके अलावा plant a tree, save earth, save trees, दरख्तों को बिला वजह काटे ना और दरख्तों को प्लांट करें। Planting a tree is continuous charity. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम दरख्त लगाकर सदका जारिया करते हो, तो अपनी आइंदा वाली आने वाली नस्लों के लिए दरख्त लगाएं।
I pledge to protect and conserve the natural resources of the world. I promise to educate future generations so they may become caretakers of our water, air, land and wildlife. Save our forest and wildlife. I pledge मैं ये अहद करता हूँ कि मैं टू प्रोटेक्ट हिफाजत करूँगा, कंजर्व बचाऊँगा नेचुरल रिसोर्सेज कुदरती वसाइल को दुनिया के जो हैं। आई प्रॉमिस मैं अहद करता हूँ टू एजुकेट फ्यूचर जनरेशन्स के मैं तालीम दूंगा आने वाली नस्लों को, so they may become caretakers of of our water कि वो जो है हिफाजत करने वाली बन जाएं हमारे पानी, एयर हवा, लैंड ज़मीन और वाइल्ड लाइफ जंगली हयात की। सेव आवर फॉरेस्ट हम अपने जंगलात को बचाएं और अपनी वाइल्ड लाइफ जंगली हयात को बचाएं। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।